असलाम अलेकुम वेलकम तो मास्टर ओफ एरा तोड़े वी गोना लेर्न हाव तो चेंज बैक्डराउंड इन फोटोशॉप सो लेट्स गो तो इसको मैं अल्रेडी एडिट कर चुका हूँ इसका मैंने टोटली बैक्डराउंड जो है वो चेंज कर दिया था तो इसी इमज को फिर से एडिट करेंगे तो यह एक लेयर है जो के अभी लॉक्ड है इसको अनलॉक करने के लिए हम इस लॉक के उपर क्लिक करते हैं तो यह अनलॉक हो जाएगी और इसकी हमें एक लेयर की कॉपी बना लेंगे कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो इसकी यह कॉपी क्रियेट कर अब quick selection tool के उपर हम click करते हैं तो उपर एक button show हो जाएगा जो select subject के नाम से है इसको जब हम click करते है तो photoshop जो है वो automatically इसको select कर देगा totally subject को अब जाएंगे select and mask के उपर इधर show edges के उपर click करेंगे ताकि वो sharpness नजर आए और radius को हम कर देंगे 1 pixel smoothness 5% और जो feather है इसको हम 0.5 pixel में कर देंगे बाकी हम लोगों ने जैसे कि सब कुछ select कर लिया है तो अब हम इसको कर देते हैं okay का button press कर देंगे और यह सब select होगे है अब हम क्या करेंगे control x से cut करके subject को इसको हम इसको paste कर दिया और बाकी दोनों को disable कर दिया इसको हम drag करके एक दफ़ा align कर लेते हैं उसके बाद इसके पीछे हम एक adjustment layer लगाएंगे adjustment layer के अंदर जाकर solid color के उपर आप अब क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पैनल आ जाता है तो इसको okay कर दें कोई भी color select कर सकते हैं इसको drag करके इस image के back side पर लेते हैं तो यह totally background change हो गया है sharpness के साथ और अगर कोई color change करना आपने अपनी मर्जी का रखना है तो आप इदर जाके कोई भी color change कर सकते हैं just like that that's how you can change your image background in photoshop do like and subscribe master of era for more updated videos and tutorials thank you for watching Allah Hafiz